एक लड़ के अपने बॉस के बेटे से ही अफेर करते हैं उन्दोनों ने मिलकर बॉस को फ़साने का प्लान बनाया पर सारी चीज़े जिस तरीके से सिंपल लग रही थी वो ऐसे सिंपल थी नहीं इसके बीचे बहुत सारे राज दफन थे अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इसके ट्विस्ट के लिए इस वीडियो को अंट तक जरूर देखिए बिनाकसी देरी के एकस्पलेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन केरेटर लॉरेन को देख सकते है एक बड़ी सी कमपनी में एनलिस्ट थी अलग-अलग कमपनी किस कंडिशन में कमपनी इसके स्टॉक इन सारी सिजों के बारे में उसे बहुत सारा नॉलेज था आज रात भी अपने ब्रोकर के साथ वो काम करने वाली थी एक कमपनी को लॉस होने वाला है इसके बारे में वो डिस्कस करती है रात में उसे कमपनी देने के लिए आज उसके साथ कोई था उसके साथ वो इंटिमेट हो जाती है पर सुबह होती है उसे उसने घर से निकाल दिया क्योंकि उसे काम पर जाना था काम पर जाने से पहले लॉरेन मैंनी से मिली मैंने उसके फादर के फ्रेंड थे वो पहले पुलीस में थे पर करप्शन की वज़े से उनने निकाल दिया है पर आज कल वो डिरिक्टू का वर्क करते है लॉरेन ने उन्हें कुछ लोगों का पीछा करने का काम दिया था एक्च्वल में लॉरेन की कमपनी जिस कमपनी के साथ आज डील करने वाली है उन्हीं पर लॉरेन नजर रख रही थी इस मीटिंग में लॉरेन ने अपने बोस के सामने एक प्रोपोजर रखा जो करना उसे अलाउड नहीं था एक स्पेसेविक कमपनी के बारे में बात करते है वो कहती है आपको जल से जल उस कमपनी से बहुत सारे पैसे निकाल लेने चाहिए इस बात पर उसके बोस सिर्फ उसका मज़ाग उड़ाते है उन्हें लग रहा था कि यह बहुत इख़टी आडवाईस है बोस के जाने के बाद लॉरेन का मैनेजर से बात करता है कहता है तो इम प्रोपोजल देने के लिए किसने कहा था उसने कुश्य में उसे फायर कर दिया लॉरेन का डे खराब था तो डार्कली रात में बार में आई उसे एक आदमी अप्रोच कर रहा था वो पहले तो उसे उतना जादा भाव नहीं देती पर लॉरेन ने बोस के बेटे को मीटिंग में देखा हुआ था वही बेटा आज बार में किसी और के साथ आया हुआ है लॉरेन को ज़रा अकिला लगता है तो इस वज़े सो इससे हो बात करने लगते उस आदमी ने लॉरेन के लिए ड्रिंग्स बाई किया पर जब लॉरेन वाश रूम जाती है तो उसके ड्रिंग में कुछ मिला देता है यह बेहुशी का ड्रग था लॉरेन की तबियत बहुत ही खराब होगी वो आदमी उसे अपनी गाड़ी के पास लेकर जाता है और जबरदसी उसके साथ इंटिमेट होने वाला था पर तभी बॉस का बेटा वहाँ पहुश गया इसका नाम में कले कले ने उस आदमी को बहुत मारा और लॉरेन को उसके घर पर सेफली हो पहुचा देता है लॉरेन का खैल रगने के लिए वो रात बर उसके साथ ही रुका लॉरेन को जो भोश है तो पूशती है तुम यहाँ क्या कर रहे हो कले कहता है कि तुम्हें पता है कि उस आदमी ने तुम्हारे साथ किया क्या था लॉरेन कहती कि हाँ मैं वैसे भी ड्रंग नहीं होती लॉरेन ने गले को उसके लिए कोग लाने के लिखा लॉरेन कहती है क्या तुम मेरा पीछा कर रहे हो हर जगा पर मैं तुमें देख रही हूँ लॉरे को इस पर गुस्टा आता है उसने उसकी घल्प की थी हो गहता है तुम्हें मुझे थैंक्यू कहना चाहिए था वो गुशे मैं आसे जा रहा था पर लॉरेन ने उसे रोक लिया वो बुच्छती कि तुम रात में घर क्यों नहीं गये हो गहता है तुम्हारा खैल लगना चाहता था अगर मेरी जगा कोई और होता तो यहीं करता कल की मीटिंग में लॉरेन और कले ये दोनों एक दूसरे से बहुत एट्रैक्टिर थे लॉरेन उसके पास आती है और फिर ये दोनों इंटिमेट हो जाते है लॉरेन उसे पुच्छती कि कल रात तुम किसके साथ है क्ले ने का कि वो सिर्फ मेरी फ्रेंड थी ये दोनों इंटिमेट हुए और फिर लॉरेन को कॉल आता है जैसा उसे लगा था कि कमपणी डूबने वाली है वैसा ही हुआ है उसे बॉस ने अपने ओफिस में बुलाया लॉरेन ना जो कहा था वो सही था और इसका मैनेजर गलत इस बात पर बहुत गुसा होकर मैनेजर को इफायर कर देता है लॉरेन को उसका जॉब और एक प्रमोशन भी मिल चुका था ये सब देखकर क्ले भी इंप्रेस था बाद में दोनों इस दुसरे के साथ टाइम्स पेंट कर रहे थे लॉरेन कहता है मैरे फादर कभी भी आ सकते है पर फिर भी जो नहीं मानी ये दोनों फिर यही पर इंडिमेट हो गए जब लॉरेन इस घर से जा रही थी तो अभी अभी जिस मैनेजर को को फायर किया उस पर नजर एक रहा था उसे लग रहा था कि लॉरेन कुछ ना कुछ तो प्लान कर रही है आज जब लॉरेन काम पर आए तुसे लगता है कि उसे एक बड़ा सा इसे देख रहा था यह देखकर लॉरेन कहती है जो तुम्हें कहना है यह प्लीज मत कहो खली उसे आई लवे बोलने वाला था लॉरेन कहती है मेरे पहले भी शादी हुई थी वो मुझे छोड़ कर चला गया वो फिर इसे हट नहीं होना चाहती है कि लिए लॉरेन को एक बहु मुझे अच्छा सा जॉब मिल सकता है अब जब तुम मेरे साथ हो तो मेरे फ्यूचर के बारे में मैं सोच रहा हो वे तुम्हें छोड़ कर कही भी नहीं जाना चाहता अगर तुम मेरा साथ हो तो मेरे फादर के सारे वैसे मेरे हो सकते है इस सब के बारे में लॉरेन ने और अग्ले से बात करती है क्यáticas के अगर तुम जहाओ तो सारे पैसे हमारे हो सकते हैं ले कहता है कि मैंसर्फ मजा कराता अब भी मेरे पास पैसे है हम अगर जाए तो कहीं भी जा सकते है लौर ने कहा कि पैसे ना होना ये क्ला होता है मैंने उसके लिए वरीड था तो कुछ भी गलत ना करे। लॉरेन कह दिये ये फुल प्रूफ प्लान है इसमें कोई भी गलती नहीं हो सकती। ये प्लान समझाते हैं लॉरेन ने का कि तुम्हारी कमपनी एक बड़ी कमपनी को बाई करने वाली है। ये बाई करते वक्त इस डील पर मैं ही नजर रखने वाली हूँ। जब हमारी कमपनी पैसे ट्रांसपर करने वाली होगी तुम्हें बैंक का नेम चेंज कर दूँगी। अलग बैंक में सारे पैसे चले जाएंगे जहाँ पर हमार आकॉंड होगा। इतने सारे पैसे चुराने के बाद इन्हें एक नई आइडेंटिटी लगेगी। तो यही बनवाने के लिए एक लड़की के पास हो गया। जो हैकर थी और यह आइडेंटिटी वेगरा बदल सकते थी। इसके लिए उसने बहुत सारे पैसे लिए पर फिर भी लॉरेज़न इसके लिए मान जाती है। नेकसिन में हम देखते हैं कि लॉरेज़न के घर में एक समीटीन की पर्वेकरा लेता है। यानि कि कोई भी प्रावलम ना है वो डील के सारे डॉकुमेंट्स बॉस के पास सम्मीट करती है बैंग में जाकर एक फेक आकॉन भी उसने निकाल लिया बॉस पर दूर से नजर रखते हो उसके सारे पासवर्ड उन्होंने निकाल लिये और सारे पैसे वो ट्रांसपर कर लेते है आज ये दोनों बहुत ही खुश थे तो डारेकली इंटिमेट हो गए प्रिवेस सीन में हमने देखा था कि जिस लड़की ने लॉरेन के लिए एक फेक आइडेंटिटी बनाए हुई थी उसके पास एक्स मैनेजर गया वो डारेकली उसे मार देता है मूवी के वस में लॉरेन को एक आदमी ने जबरदस्ती की थी उसी आदमी को एक्स मैनेजर कले के घर में लेकर आता है वहाँ पर उसने उसे मार दिया फिर ग्यास ओन करकर वहाँ से चला जाता है जाते जाते उसने घर में ब्लास्ट कर दिया था इसे अब सबको लगने वाला था कि Clay की डेथ हो गए एक्चुल में एक्स मैनेजर Clay के लिए काम कर रहा था सारे काम हो जाने की बाद ही उसके पास आया पर Clay उसे ही मार डालता है राद में जब मैनी अकेला था तो उसके पास भी Clay गया उसका भी उसने मर्डर कर दिया सारे पेसे हमेशा से Clay अपने लिए पाना चाहता था उसने लॉरेन के साथ जो भी किया ये मैनेजर के साथ मिलकर पहले से उसका सारा प्लान था लॉरेन राद में उन्हें फेक आइडेंटिटी लेने के लिए गई पर वहाँ पर उस लड़की का मर्डर पाती है उसे फिर पुलिस का कॉल आया कि मैने की डेथ हो चुकी है येने उस सुनने के बाद लॉरेन बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो गई थी क्ले उसके साथ था तो उसे सहारा देता है सुबा वने पर लॉरेन को क्ले पर शक आ गया था उस निकास से अपने आपको कट किया और अपना खुन अपार्मेंट में डाल देती है उसने फिर क्ले को एक होटल में छोड़ दिया उसी को उसने अप्रोश किया कि कौन आर्टिस कार्श को प्ले करकर अलग-अलग ट्रिक से लोगों को कौन करता था लॉरेन उससे जाकर बात करती है कहती है मेरे बास तुमारे ले एक बड़ा जौब है उसने कले को उसे दिखाया कहती है इससे तुमें पासवर्ट चुराना है उस पर दिन भर तुम नज़र रखना तुमें इसके बदले में बहुत बड़ा रिवार्ड मिलेगा तुम कभी भी इमेजिन में नहीं कर सकते हैं इसके बाद लॉरेन अपने ओफिस में कई पर वहावर उसका पुलिस वेट कर रहे थे पुलिस उसे कहते हैं मैनिंग, कले और तुमारा एकस मेंज है यह सारे डेड है इन सारी की डेड में सिर्फ तुम ही कॉमन हो लॉरेन इस पर चिर जाती है और पुलिस को कुछ भी नहीं बताती पुलिस ने नोटिस किया कि लॉरेन की आख सुजी हुई थी एनिचान लॉरेन ने खुद जान बुश कर बनाय हुआ था लॉरेन का बॉस उसे बुशता है कि अब तक डील कंप्लीट नहीं हुए लॉरेन गयती है आज शाम तक पूरी डील कंप्लीट हो जाएगी थोड़ी दर में कौन आर्टिस ने कले से पासवोर्ट चुरा लिया था और लॉरेन से मिलने के लिए आया उसके साथ बहाना मना अगर ओफिस से चली जाती है बॉस को पता चला कि लॉरेन ने सारे पैसे निकाल लिया है उसे रोकनी की कोशिश करता है पर रोक नहीं बाता कौन आर्टिस ने कहा कि मुझे पता है कि उस अकाउंट में कितने पैसे है मुझे इसमें से कितने मिलेंगे लॉरेन गयती कि 50% वो भी यह देखकर खुश हो गया था यह दोनों मिल कर फिर इस कंट्री से बाहर चले गए लॉरेन ने पुलिस को कॉल किया और कहा कि कले अभी भी जिन्दा है उसने कहा कि आज शाम वो एरपोर्ट पर आपको मिल सकता है लॉरेन नाटक करती कहती है मुझे धमका रहा था मेरी जान भी खत्रे में है पुलिस कहते है कि हमारे पास आजाओ हम तुम प्रोटेक करेंगे पर लॉरेन ने का पहले तुम कले को ढूंट उसके बाद मैं खुद आ जाओंगी पुलिस ने फिर शाम में कले को पकड़ लिया वो लॉरेन को भी ढूंडने की कोशिश करते है तो उसके अपार्मेंट में उसका खुन पाते है लॉरेन अपनी गाड़ी भी पीछे छोड़ कर गई थी पुलिस को इसमें कले की डियने विगरा मिलते है वो इस सब से अजुम करते हैं कि कले ने लॉरेन को मार दिया कले इस सब में बहुत इबुरी तरीखे से फजच चुका था लॉरेन के पास कले के अकाउंट के पासवड आ चुके थे तो डारेक्ली सारे पैसे वो अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लेती है वो एक अलग country में जाकर settle हो कही थी उसने तो clay पर believe किया था पर clay धोके बाज निकला तो उसे वो बदला ले लेती है इसी के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो please इसे like कर दीजेगा ये बहुत सारे movies लेकर आते रहते हो तो please चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तेक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये